अफगानिस्तान, अग्रेवियाड ओव एमपायर्स दोस्तों, आज की चर्चा में हम एक ऐसे देश के बारे में बात करेंगे जहां शासन करना बड़े से बड़े एमपायर्स और राष्ट्रों के लिए एक जटिल कारे रहा है हम उस देश की बात कर रहे हैं, जिसे Heart of Asia भी कहा जाता है और ये देश है अफगानिस्तान इधिहास में कई बड़े एमपायर्स और महान शक्तियों ने अफगानिस्तान की भूमी पर शासन करने का प्रयास किया लेकिन एक स्थेर और स्थाई शासन बनाए रखने में विफल रहे हाना कि कभी-कभी इन्वेडर्स को कुछ शुरुवाती लड़ाईयों में थोड़ी सफलता भी मिली लेकिन आखिर में हर बार उन्हें अफगानिस्तान को छोड़ कर भागना ही पड़ा 19th और 20th सेंचुरी के दोरान फॉरिन इन्वेजिन्स का विरोध करने में अपनी सफलता के लिए अफगानिस्तान प्रसिद्ध रहा है इतिहास के जानकारों के दोरा इस क्षित्र को सामराज्यों का कबरिस्तान यानी की ग्रेवियाद्स वेंपायर्स की उपाधी दी गई है आखिर क्यों ब्रिटिन, सोवियत यूनियन से लेकर अमेरिका समेथ दुनिया की तमाम बड़ी शक्तियां इसे जीतने की कोशिश में नाकाम रहे इस सवाल का जवाब अफगानिस्तान के इतिहास और भुगोल में मिलता है इस साउथ एजिन कंट्री की सीमाएं युद्ध, कूटिनीती और विदेशी घुसपैट की एक कहानी कहती है आईए इस देश की कहानी का विस्तार से विशलेशन करें जिसने इसे ग्रेवियाद्स वेंपायर्स का उपनाम दिया History of invasion in Afghanistan before 19th century दोस्तों, अफगानिस्तान के कुछ हिस्से पहले प्राचीन भारत के गानधार का हिस्सा थे जो की अब West Pakistan और East Afghanistan का एक शेतर है सभवत है, Southern और Eastern Afghanistan का अधिकांश भाग पहले से ही आज कि पश्टून द्वारा बसाया हुआ था उनकी पश्टो भाषा एक प्राचीन पूर्वी इरानी भाषा है जो की Zoroastrian Scriptures की ओरिजिनल भाषा अवेस्तन से संबंधित है हमें पहली बार 500 BCE के आजबास अफगानिस्तान के इतिहास की एक सपश्ट जलक मिलती है इतिहास के दस्तावेजों के अनुसार तब ये क्शेत्र एकीमिनिट Persian Empire का Eastern Part हुआ करता था एकीमिनिट Empire के founder Cyrus the Great ने Indus Valley के Western Regions पर कबजा कर यहाँ अपना सामराज्य बनाया था ये क्शेत्र कई provinces में विभाजित था जिसमें आज का काबुल, जलालाबाद और पेशावर शामिल थे Cyrus की मृत्यू के बाद इस Empire के तीसरे किंग Darius I ने यहाँ अपने राजवंश की स्थापना की और सामराज्य को और विस्तार दिया धीरे धीरे इस सामराज्य की पकड़ कम होने लगी और लगभग 330 BC के आसपास Alexander the Great ने आज के अफगानिस्तान पर आक्रमन किया उन्होंने Battle of Gaugamela में अकीमिनिट किंग Darius III को हरा कर इस क्शित्र को हासिल कर लिया था और इसके साथ ही अफगान भूमी पर Persians के राज की समापती और Greeks Invasion का आरंब हुआ अफगान की भूमी ने Alexander को काफी चनौती पूर्ण लड़ाई प्रदान की उनकी आमी को वहां की एक प्रॉविंस बैक्ट्रिया के ट्राइबल एरिया में बहुत भारी रेजिस्टन्स का सामना करना पड़ा था कहा जाता है कि तब Alexander ने कहा था कि अफगानिस्तान में आगे बढ़ना आसान है लेकिन बाहर निकलना मुश्किल Alexander सभी प्रॉविंसेज को प्लिटिकली जोड कर रखपाने में विफल रहा और 323 BC में उसकी मृत्यों के बाद उसका सामराज्य टूट गया Alexander के सेनापती Seleucus ने इस्टन पार्ट को अपने कंट्रोल में ले लिया और यहां Seleucid डाइनिस्टिक की स्थापना की इसके अलावा विभिन जनजातियों दुआरा इस क्षेत्र को मिनी स्टेट्स में विभाजित कर दिया गया और उन्होंने वहां अलग-अलग सामराज्यों की स्थापना की इनमें Greekobacterians, Indoparthians, Sakaz यानी की Cetians, Kushans, Whitehans इतियादी शामिल थे इस समय तक अफगानिस्टान ने शासन करने के लिए एक कठिम क्षेत्र की प्रतिष्ठा तो हासिल कर ली थी जब 8th century में Arabs इस क्षेत्र में पहुँचे तब ये छोटी-छोटी ही सही लिकिन मजबूत रियासतों में बढ़ चुका था कांदहार के जुन्बिल्स को जीतने के प्रयास में Arabs पूरी तरह से विफल रहे और ये उनके कॉंक्वेस्ट के बाद का पहला बड़ा जटका था 11th century में गजनी के महमूद को अफगानिस्तान के विजेताओं में सबसे महन माना जाता है जिसने एरान से भारत तक गजनवीद सामराज्य बनाया था एक मिलिटरी कमांडर के रूप में महमूद की क्षमताओं के वावजूद वो अपने सामराज्य को मजबूत करने में विफल रहा गोरियों ने 1150 में गजनी पर कबजा कर लिया और मुईज जल्दीन जिसे गोरी के मुहम्मद के रूप में जाना जाता था उसने 1180 के आसपास अंतिम घजनवीद गड़ पर कबजा कर लिया 13th सेंचरी तक आते आते इस क्षेतर पर जेंगेज खान ने कबजा कर लिया जब जेंगीज खान ने विशाल मॉंगोल एंपायर बनाने के लिए इस क्षेतर पर आकर्मन किया तो उन्हें बामिया वैली में भारी प्रतिरोध का सामना करना पड़ा 1221 के आसपास उसकी आमी ने इस इलाके को घेट लिया 14th century के अंतर तक आते गाते अफगानिस्तान क्षेतर एक नौधन हिस्से को तेमूर द्वारा जीत लिया गया था तेमूर एक टर्क मॉंगोल ट्राइब से सम्मंधित था 16th century की शुरुआत में 1506 के आसपास तेमूर सामराज्य भी धीरे धीरे डिसिंटिग्रेट होने लगा इसके बाद मॉगल शासक बाबर ने भारत को जीतने से पहले दो तशक तक काबुल में खुद का राज्य बनाने में कामियाबी हासल की हलांकि मुगल शासन भी यहां हमेशा अनिश्चित ही रहा क्योंकि उन्हें लगातार आदिवासी विद्रोह का सामना करना पड़ा था 1649 से 1653 में हुआ मुगल सफाविद वॉर अफगानिस्तान क्षेत्र में मुगल्स और सफाविद सामराज्य के बीच लड़ा गया था 1700 के दशक तक ये क्षेत्र एक देश के रूप में एक जुट नहीं हो पाया अधिकांश हिंदू कुष क्षेत्र 1738 तक बहुत हलके तोर पर मुगल कंट्रोल में था जब नादिर शाह दुआरा इसे जीत लिया गया इसके लगभग एक दशक बाद एहमद शाह दुरानी को अफगानिस्तान विरासत में प्राप्त हुआ और उसने नादिर शाह की मृत्यों के बाद 1747 में यहां दुरानी एंपायर और मौडरन अफगानिस्तान की स्थापना की दोस्तों अभी तक की चर्चा में हमने मुख्य रूप से तीन फैक्टर्स देखे हैं जिसकी वजह से अफगानिस्तान को जीतना मुश्किल रहा है आईए समझते हैं इन फैक्टर्स को इसमें सबसे पहला फैक्टर यह है कि अफगानिस्तान इरान, सेंट्रल एजिया और इंडिया की बीच में लैंड रूट पर लोकेटिड है इसलिए इस पर कई बार आकरमन किया गया साथ ही कई ट्राइब्स दुआरा यहां सामराज जिबसाया गया जो कि आसपास में और बहरी इंवेडर्स दोनों के लिए विरोधी के रूप में कारे करते हैं दूसरा रिपीटेड इंवेजन और इस एरिया में ट्राइबलिजम की स्ट्रॉंग पकड़ होने से यहां अराजकता यानि अनकी की स्थिति उत्पन हुई जहां लगभग हर गाओं या घर एक किले या कलात के रूप में बनाय गया था और तीसरा अफगानिस्तान का फिजिकल टेरेन यहां विजय प्राप्त करने और शासन करने को कठिन बना देता है अफगानिस्तान में दुनिया के कुछ उचे और कटीले पहाड का प्रभुत्व है इनमें हिंदुकुष शामिल है जो इस देश के मध्य और दक्षन के साथ-साथ पूर्व में पामीर की पहाड़ियों से होकर गुजरता है पामीर नौट जहां हिंदुकुष, पामीर, त्यानशान, कुनलुन और हिमालियाज सभी मिलते हैं ये नौट इस्ट अफगानिस्तान के बदाक्षान में स्थे थे फॉरिन इन्वेडर्स ने अब तक ये जान लिया था कि अफगानिस्तान में टेंप्ररी विक्ट्री पाना तो आसान है लेकिन इस क्षेत्र में लंबे समय तक टिकना लगभग असंभव है यहां पर मौजूद स्ट्रॉंग गोरिलाज, ट्राइब्स और बड़े-बड़े महल विदेशी शक्तियों को जुकाने में अधिक सक्षम थे 19th सेंचुरी के अधिकांश समय और 20th सेंचुरी की शुरुआत में अफगानिस्तान के क्षित्रों के लिए बिटिश एंपायर और रॉशन एंपायर के बीच पिलिटिकल और डिप्लोमाटिक टक्राव था बृटिन को डर था कि रशा का सेंट्रल एजिया में एक्सपैंशन का मेन एम भारत पर कबजा करने का है जबकि रश्या को डर था कि बिटिश सेंट्रल एजिया में अपना विस्तार न कर ले नतीजतन दो मेजर यॉरोपियन पावर्स के बीच अविश्वास और युद्ध का गहरा माहौल बन चुका था रश्या से अपने बिटिश इंडियन एंपाईर की रक्षा करना तब बिटिन की प्रायोरिटी बन गई थी और इसी वज़े से बिटिन ने अफगानिस्तान पर कबजा करने का प्रयास किया जिससे वो इसे इंडियन एंपाईर के लिए एक बफर के रूप में यूज़ कर सके इस पूरी स्थिती को दे ग्रेट गेम कहा जाता है आईए विस्तार से देखते हैं इस दे ग्रेट गेम की कहानी History of invasion in Afghanistan after 19th century and the great game 19th century में British Empire ने जो उस समय दुनिया में सबसे शक्तिशाली था अपनी पूरी ताकत से अफगान की भूमी को जीतने की कोशिश की Britain ने 1839 से 1919 के बीच तीन बार अफगानिस्तान पर हमला किया पहले Anglo-Afghan War में Britain ने 1839 में काबल पर कबजा करने के लिए आकर्मन किया Britain को लगा कि अगर उसने ये कदम नहीं उठाया तो उससे पहले रशा काबल पर कबजा कर लेगा लेकिन चार साल के अंदर सिर्फ कुछ साधारन हतियारों के साथ अफगान ट्राइब्स दुआरा अंग्रेजों को निशकाशित कर दिया गया Historians बताते हैं कि इस युद्ध ने British expansion को कमजोर बना दिया और इस विश्वास को भी कि Britishers को कोई हरा नहीं सकता इसके चार दशक बाद British ने दूसरा आकर्मन किया और 1878 से 1880 तक Second Anglo-Afghan युद्ध हुआ इस बार कुछ सफलता तो मिली थी लेकिन लंबे समय तक पकड़ बनाए रखने में ब्रिटिन फिर विफल रहा साल 1919 में फिर से तीसरा Anglo-Afghan युद्ध छड़ गया ये वो समय था जब रशा में चल रहे बॉल्शेविक revolution ने रशा के खत्रे को कम कर दिया था इसके साथ ही First World War ने ब्रिटिन के military खर्चों को बेतहाशा बढ़ा दिया था ऐसी situation में British Empire की अफगानिस्तान के प्रती रुची कम होती गई इसी वजह से चार महिनों तक चले Third Anglo-Afghan War के बाद ब्रिटिन ने आखिरकार अफगानिस्तान को independent घोशित कर दिया इस युद्ध के खत्म होने के बाद अफगानिस्तान अपनी स्वतंत्रता को फिर से स्थापित कर पाया और अन्य देशों के साथ अपने संबंधों को सही करते हुए ब्रिटिश इंडिया के साथ borderline बनाने के लिए तयार हुआ इस borderline को Durant Line कहते हैं ये रेखा आज पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की सीमा बनती है दोस्तों इन्वेजन की सीरीज यहां भी खत्म नहीं हुई इसके बाद साल 1979 में सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर आक्रमन किया सोवियत यूनियन ने हमला तो कर दिया था लेकिन उन्हें ये समझने में दस साल लग गए कि वो जीत नहीं पाएंगे क्या कारण था इसाकरमन का दरसल 1920 के दोरान अफगानिस्तान में अमीर अमानुल्ला खान के नेतरित्व में सुधारवादी प्रयासों का सिलसिला चल रहा था इन सुधारू में महिलाओं के बुर्खा पहनने की प्रथा को खत्म करना भी शामिल था इन प्रयासों ने कुछ ट्राइबल पॉपिलेशन और कंसर्विटिव इसलामिक लीडर्स को नारास कर दिया और इसी वजह से वहां ग्रिह युद्ध यानी की सिवल वार की शुरुआत हो गई अफगानिस्तान ने सोवियत यूनियन मिलिटरी से सपोर्ट की गुहार लगाई और उसके बाद सोवियत यूनियन ने 1979 में अफगानिस्तान पर हमला कर दिया ताकि कॉम्यूनिस्ट सरकार को सत्ता में बनाय रखा जा सके इस संघर्ष की वजह से अफगानिस्तान में लंबे समय तक हालात गंभी रहे कई मुझाहिदीन ओगिनाईजेशन्स और छोटे माविस्ट ग्रूप्स ने सोवियत यूनियन का विरोध करते हुए उनके खिलाफ युद्ध छेर दिया इसके जवाब में सोवियत यूनियन ने भी लैंड और एयर रूट से हमले किये जिससे स्थानिये निवासियों को बहुत तकलीफ से गुजरना पड़ा मुजाहिदीन को मुख्य रूप से United States of America, पाकिस्तान, एरान, साओधी अरेबिया जैसे देशों से समर्थन मिल रहा था दरसल ये संघर्ष एक तरह का proxy war था जिसमें major powers war में खुद शामिल न होकर funding और weapons के त्रू अपना समर्थन दे रहे थे इस संघर्ष के दोरान लाखों अफगान लोग मारे गए कई लोग तो refugees के रूप में देश छोड़ कर भाग गए बड़े पैमाने पर खुन खराबे के बाद सोवियत यूनियन की आमी कुछ बड़े टाउन और सिटीज पर अपना कंट्रोल जमाने में सफल हो गई लेकिन ग्रामीन इलाकों में मुझाहिदीन का दबदबा बना रहा असल में सोवियत यूनियन ने शुरुआत में अफगानिस्तान के टाउन्स और सिटीज को सुरक्षित करने और नए नेता के तहत सरकार को स्थिर करने के बाद छै महिने से एक साल के भीथर वापस चले जाने की योजना बनाई थी लेकिन उन्हें गुरिलास के भारी प्रतिरोध का सामना करना पड़ा इसके साथ ही कठोर ठंडे अफगान इलाके में कई कठिनाईयों का सामना करना पड़ा और देखते ही देखते सोवियत यूनियन नौ साल तक चले इस खूनी युद्ध में फंसा रहा देर से ही सही लेकिन सोवियत यूनियन को एहसास हुआ की युद्ध की कारण उनकी एकॉनमी पर काफी बुरा असर पड़ रहा है और अब वो युद्ध जारी नहीं रख सकते 1988 में उन्होंने अपनी मिलिटरी को वापस बुलाने का फैसला किया ये एक बेहद खरचीला और शर्मना की युद्ध था जिसमें सोवियत यूनियन अपनी पूरी ताकत लगाने के बावजूद अफगान गुरिला फाइटर्स से जीत नहीं पाया लगभग एक दशक तक चला ये सोवियत अफगान युद्ध अफगानिस्तान में गंभीर विनाश का कारण बना इसके साथ ही स्कॉलर्स का मानना है कि यही युद्ध सोवियत यूनियन के डिसल्यूशन का भी एक कारण रहा बिटिन और सोवियत यूनियन के बीच एक बात कॉमन थी दोनों ही एमपायर्स ने जब अफगानिस्तान पर हमला किया तो वो अपनी ताकत के चरम पर थे लेकिन इस हमले के साथ ही धीरे-धीरे दोनों ही सामराज जिब भिखरने लगे सोवियत मिलिटरी की वापसी के बाद मिड-1990s में अफगानिस्तान में तालिबान नामक एक इस्लामिस्ट मिलिटिन्ट ग्रूप उभरने लगा तालिबान की मंशा इसकी स्थापना के समय से ही एक समान रही है यह हमेशा अफगानिस्तान पर निर्विरोध और निर्विवाद अधिकार स्थापित करना चाहता था तालिबान ने तेजी से अपने इंफ्लूएंस को बढ़ाना शुरू किया इसके ठीक एक साल बाद प्रेजिडेंट बुरहनुदीन रब्बानी के शासन को हटा कर राजधानी काबूल पर भी कबजा कर लिया गया 1998 तक अफगानिस्तान के लगभग 90% हिस्से पर तालिबानियों का कंट्रोल था अफगानिस्तान में ब्रिटिन और सोवियत यूनियन के असफल प्रयासों के बाद 2001 में यहां अमेरिका ने एंट्री की इसकी वजह थी अफगानिस्तान में डिमोक्रिसी को सपोर्ट करना और 9-11 हमले के जिम्मेदार अल-काइदा को खत्म करना दरसल अमेरिका को ये खबर मिली थी कि 9-11 का मास्टर माइंड ओसामा बिन लादिन अफगानिस्तान में ही छुपा हुआ है और इसे ही खत्म करने के लिए 7th October 2001 को Operation Enduring Freedom के अंतरगत अमेरिका ने अफगानिस्तान पर आकरमान शुरू किया अमेरिका तालिबान को आत्म समर्पन के लिए मजबूर करने में सभल भी रहा लेकिन ये स्थिती ज्यादा दिनों के लिए ऐसी नहीं रही तालिबान ने तरित्व पूरे अफगानिस्तान में मुख्य रूप से साउथीस्ट में चिप कर काम कर रहा था और इसके साथ ही तालिबान ने युनाइटेट स्टेट्स उसके अलाइज और मिलिटरी के साथ साथ अफगान गवन्मन के खलाव भी गुरिला हमले शुरू कर दिये 2006 में युएस फोर्सेज ने इस देश की सिक्योरिटी नेटो डिप्लॉइट फोर्सेज को सौंदी और फिर शुरू हुआ लड़ाई का एक लंबा सिलसिला ये युद्ध तब से लेकर 2021 तक चलता रहा इस बीच 2nd May 2011 को 9-11 अटैक का मास्टर माइंड उसामा बिन लादेन युएस फोर्सेज द्वारा मारा जाता है लेकिन अफगानिस्तान में अमेरिका की लड़ाई यहां खत्म नहीं हुई लंबे संघर्ष के बाद भी अमेरिका अफगानिस्तान को तालिबान के कंट्रोल से पूरी तरह मुक्त नहीं करा पाया बलकि इसके उल्टा तालिबान का डॉमिनेंस एक बार फिर बढ़ने लगा और युएस ने भी हार मान ले अब वो इस लड़ाई में और ज्यादे इंवॉल्व नहीं रहना चाहता था और शुरुवाती हमले के 20 साल बाद 2021 में अमेरिकन प्रेजिडेंट जो बाइडन ने अफगानिस्तान से अपनी सेना को वापस बुलाने का फैसला ले ही लिया जिसके परणाम स्वरूप वेस्टन फोसेज की वापस ही हुई और काबुल पर तालिबान का तेजी से कबजा हो गया अंतर राष्ट्रिय परिद्रिश्य पर इस विनाशकारी विभलता को कभी नहीं भुलाया जा सकेगा Graveyard of Empires के नाम से अफगानिस्तान की ख्याती को याद करते हुए बाइडिन ने तब कहा था चाहे जितना भी मिलिटरी फोसेज लगा लें एक स्थिर, एक जुट और सुरक्षित अफगानिस्तान हासिल करना संभव नहीं है Conclusion दूस्तो एक कहावत आपने सुनी होगी History repeats itself अफगानिस्तान की भूमी पर हुए निरंतर आक्रमन, युद्ध, सत्ता की उलट-पुलट और सालों का संघर्ष इस कहावत को सत्य साबित करता नजर आता है आने वाले समय में यदि तालिबान से निपटना संभव हो जाता है तो ये देखने वाली बात होगी कि क्या कोई और स्टेट पावर विश्व भर में सामराज्यों का कबरिस्तान कहे जाने वाले अफगानिस्तान पर आक्रमन करने का जोखिम उठाएगा या नहीं